अब बात करते हैं कॉर्पोरेट क्षेत्र के career की, यानी अगर आप बैंकिंग, मार्केटिंग या बिजनेस जैसे फील्ड में या बिजनेस रिलेटेड प्रोफेशन में अपना career बनाना चाहें तो ये कब बनता है? बुध जो है वो कॉर्पोरेट वर्ल्ड का मालिक है। व्यवसाय की जो दुनिया है, कॉमर्शियल जो वर्ल्ड है, उसका मालिक है बुध। और फाइनेंस का जो मालिक है, वित्त का जो मालिक है, वो है बृहस्पति। तो कुंडली में बुध या बृहस्पति की अगर प्रधानता हो तो व्यक्ति कॉर्पोरेट के क्षेत्र में जाता है। बुध को पूरी तरह से कॉर्पोरेट का ग्रह माना जाता है। लग्न, सप्तम, दशम, एकादश, अगर इसको बुध ने प्रभावित कर दिया तो आप भले ही इंजीनियरिंग पढ़ लें, बाद में आप मैनेजमेंट भी करेंगे और जाएंगे मैनेजमेंट में ही। वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला और मीन, वृष, मिथुन, कन्या, तुला और मीन राशि के लिए कॉर्पोरेट क्षेत्र के परिणाम हमेशा बेहतर होते हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर में बैंकिंग भी है, फाइनेंस भी है, चार्टर्ड अकाउंटेंसी भी है। इन तमाम क्षेत्रों में जाने के लिए आपको बुध और बृहस्पति दोनों को प्रबल करना होगा। कैसे पाएं कॉर्पोरेट सेक्टर में सफलता? हरे रंग का ज्यादा से ज्यादा प्रयोग करें, ग्रीन कलर के कपड़े ज्यादा से ज्यादा पहने और जितना संभव हो भगवान गणेश की उपासना करें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा।
अब वक्त है ऐसा क्यों जानने का। पंडित जी, कोई भी व्यापार हो, नौकरी हो, शनिदेव की विशेष कृपा की जरूरत पड़ती है। ऐसा क्यों है कि शनिदेव की पूजा करना जरूरी माना जाता है?
माना जाता है कि नौकरी हो या व्यवसाय हो, शनि देव की पूजा से ही लाभ होता है। ऐसा क्यों? देखिए, नौ ग्रहों में हर ग्रह को अलग अलग डिपार्टमेंट, अलग अलग विभाग दिए गए हैं। जहां तक शनि की बात है, आपके कर्म, आपका रोजगार, ये शुद्ध रूप से शनि पर निर्भर करता है और शनि किन ग्रहों के प्रभाव में है वो ये बता देता है कि आप नौकरी करेंगे या आप व्यापार करेंगे। तो आपका रोजगार कोई भी हो, अगर आप उसे बेहतर रखना चाहते हैं तो नियमित रूप से शनिदेव के मंत्र का जप करें, आपको लाभ होगा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।